नमस्ते बच्चो, कैसे हो? मैं आपकी हिंदी फर्दमस बोल रहे हैं बच्चो, अच्छा बच्चो, हम सकेड स्टैंडर यानि दूसरी कक्षा में पिछले पाट में क्या देखा था आपको याद में है ना? हाँ, मैंने एक अच्छा सा पद्य सुनाया था आपको, उसका आपाट सुनाने वाली हूँ गिन्नती हाँ गिन्नती में क्या सिखाने वालो एक से दस तक आपको संक्या के रूप में मैं सिखाने वाली बच्चों अच्छा बच्चों दूसरी क्लास में मैंने इस पद्यों को लिया था ना प्रीवेस लेसन में हाँ आप लोगों के लिए ए नाचे नाचो इसका मतलब क्या बोला था मैंने हां माला और शीला को ये लड़की देखो जूले में जूलकर सब को खेलने के लिए बुला रही है और उसने पहले क्या खाने के लिए बोला है बिसकुट खाने के लिए बोला और दूद हमारे लिए प्रोटीन है उसे पीने के उसने बोला था फिर उसने क्या गाया था घर जाकर क्या करो हाँ बैठ के पढ़ना है और हमें साफ रखना है हाँ बच्चे लोग कितना गंदा करके मिठी में खेल के आते तो वो लोग क्या करते हैं हाँ अपने को पहले नहा के साफ रखते हैं फिर सच बोलने से बच्चे कभ भी नहीं डरते हैं बड़े लोग कितना जूट बोलते तो वहां पे छोटे बच्चे क्या करते हैं हाँ सच बोलकर वो जूटे को सच के रूप में बदला देते हैं यह है मैंने आपको पिछले पार्ट पद्ये में सुनाया था अब मैं आपको नए पार्ट में संक्या याने गिन्नती को चलाओंगी ये देखो उसका आदा पोहें बच्चो हाँ उस लड़की ने घर बैटके पढ़ने के लिए बोला था और बुद्धी मान रहे ना बड़ों की बात मानना ये भी उस लड़की ने इस पध्ये में बोला था ना हाँ और साफ रहना माफ करो जो भी गलत करते तो बड़ों से हमें क्या करना चाहिए माफ करने के लिए बोलना चाहिए और उसके बास सच बोलकर किसी से डरना नहीं चाहिए आप देखो बचो आप नहे पाट में हाँ ये युवा बारदी के किता में देखो ये पिक्चर कौन है आपको मालूम है ये है महाकवी बारदी ये एक अच्छे से पोईटर है ये अच्छा गायक है ये आजादी के लिए अच्छे से जोश के गाने लिखकर हमारे देश के आजादी के लिए ये प्रयतन करके कोशिश करके कितने तकलिफों को टॉलेरेट करके ये महाकवी बारदी ने आजादी दिलाई थी इस प्रकार आजादी में सब लोग शामिल है ये एक नेता जैसे ही है ये किताब से मैं आपको लास पेज में संक्या याने गिन्नती को आपने आपको गिन्नती आ गया देखो हाँ अब पहला वाला येक है ये का येक हाँ इस अंगरेजी में क्या बोलते हैं वो यह नहीं वान दो दापलेस वो दो टी डवली वो टू इस अंगरेजी में बोला जाता है टू तीन तापलसी टी न तीन त्री टी हैच आज़िए आपलेजी त्री चार चापलिजय चा ये चार इसे अंगरेजी में फोर यह वो यू आर फोर पांच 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 इसे अंगरेजी में 5 बोलते हैं यह 5 वी 5 चह है छे दो रूप में बोला जाता है इसे नौ बोलते हैं हाँ लास्ट वन है आख्रिका का कौन सा संक्या है दस यह है दस संक्या के संक्या को मैंने आपको बोल कर दिया है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस आप देखो बच्चो मैं गिन्नती को चित्र के रूप में दिखा कर उसे कैसे संक्या में आपको गिन्नती करने के लिए मैं सिखाऊंगे आपको पहला वाला देखो ये एक येक में मैंने क्या चित्र दिया है घर घर हमारे लिए सुरक्षित है है ना बच्चो हाँ आज देखो कोवियती 19 की वज़े से हम लोगों का स्कूल नहीं है हाँ हम लोग क्या कर रहे कहां पे है घर पे है है ना बच्चो घर हमारे लिए होता है कि नहीं येक घर कितना घर यए की घर सब के लिए होता है है ना बचों आप लोग भी कहां पर है घर पर है आपके घर कितना होता है यह यह घर मालूम है न हाद máquina हमारे लिए सुरक्षित है आज इतनी बड़ी बीमारी की वज़े से हम लोग घर में सुरक्षित रहते हैं और COVID-19 से बच कर रहने के लिए हमें घर इतना सुरक्षित है सो घर हमारे लिए येक है येक दो हाँ दो गेंदे गेंदे इस बाल्स हाँ बाल्स को क्या बोला जाता मालूम है न हाँ हिंदी में गेंद बोलते हैं अंग्रेजी में बाल कितने बाल है दो बाल लेकिन आपके घर में बच्चों लोगों को ले घर में एक बाल लेके देते हैं ना बच्चो हाँ बाल से हाप लोग क्या खरते हैं प्ले करते हो हाँ पैरों से खेलते हो बॉल लेकर पैरों से ठेल ठेल के खेलते हो ना बच्चो हाँ दो गेंदे कितने गेंदे टू बॉल्स है ना बच्चो येक घर वन हाउस टू बॉल्स दो गेंदे तीन देखो तीन में क्या है वेरी गुड बच्चो आइस क्रीम्स हाँ कितना ठंडा होता आजकर सम्मर डेस में हम लोग क्या खाते है आइस क्रीम्स बच्चो को बहुत पसंद है और स्वाधिष्ट है रंग भिरेंगे आइस क्रीम्स है हाँ देखने के लिए कितना कालरफुल रहेंगे ना आइस क्रीम्स हाँ बच्चो सो इस प्रकार तीन आइस क्रीम्स है कितने आइस क्रीम्स है तीन हाँ आप देखो चार चार में क्या है मचलिया मचलिया कहा रहते बच्चो सागर में हाँ बच्चो सागर में क्या रहता है मचलिया रहते हैं और मचलिया पकड़ कर कौन लाते हैं मचलि वाला फिशर्मैन हाँ वो कहां से कहां लेकर कहां जाता है और कहां लेकर आता है सागर में जाके बीच दर्या में यानि सागर में जाकर बीच में जाके मच्छी के लिए क्या बिचाता है नेट जाल बिचा कर हाँ मच्छी को पकड़ के लाके हमें क्या करता है बिकाता है बेच सा है हम लोग पर्चेस करके घर में हाँ फिश फ्राई करते हैं हाँ फिश से वेरेटिस अफ द्रिश्यस करके मम्मी आपको दिलाती है क्योंकि मच्छी में भी हमारे लिए बहुत ताकत है, यहाँ पे कितने मच्छली है, चार मच्छली है, उसके बाद देखो, पांच, पांच में क्या है, मिठाईया, आप लोगों को बहुत पसंद है ना चॉकलेट, हाँ बच्चों यहाँ पे कितने पांचा है यह से कैसे कौं करोगे यह जो मुई एक चॉकलेट दो चॉकलेट तीिम चॉकलेट चार चॉकलेट और फांच चॉकलेट यह फांच मिठाई हैं हा जहाँ क्या है सिक्स में क्या है पत्ते हाँ ग्रीन लिव्स याने हरय पत्ते ये पत्ते कहां पे रहते हैं पेड़ के ऊपर पेड़ के पास रहते ना हाँ और चोचर चोटे पौदे भी रहते उसमें भी क्या होते हैं पत्ते होते उस आरियाले को देखर इतना सुंदर लगता है है ना बच् सतने इतना देखने के लिए सारा जगा कं से होरा बरा वैसे रहगा तो हमारे क्या मिलेगा बारिश में इसलिए पत्ते को पेड़ों को हमें पेड़ से ही पत्ते आते हैं हाँ इसलिए पेड़ को ज्यादा पालना चाहिए यह देखो बच्चों अब नेक्स पेज में देखो हाँ साथ साथ में मैंने क्या ड्रॉ किया चित्र दिया है पेड़ हाँ पिछले छे में मैंने क्या दिया था पत्ते पेड़ पत्ते दोनों ये किये क्योंकि पेड़ से पत्ते आते हैं इसलिए हम लोग हमारे घर में येक एक पेड़ लगाना है तब हमें क्या मिलता है बारिश मिलता है बारिश से पेड़ पोदे अच्छा सा उगते हैं हाँ तब हमारा भारत कैसा दिखेगा सारा जगा हरियाली ही हरियाली होती है हाँ इससे हमारा देश सारे जहां से अच्छा जैसे भारत इतना सुंदर प्रकृती देखो कितना सुंदर बच्चों साथ में ने पेड के चित्र को दिया है वहां पे है अब आटवा में देखो बच्चों हांस्मुक है इसका मतलब क्या है स्माइ़ी वेस हेडा बच्चो तुम लोग हमेशा हंसते रहते हों चोटे बच्चे सब हमेशा हंस्मुक है क्योंकि वो लोग फूल के समान है और वो हमेशा पहसते रहते उनके लिए कोई तक्लिफ की बात भी नहीं है वहाँ पे तक्लिफ तो वो नहीं जानते क्योंकि आज कल के उनके माता पिता बच्चों को इतना खुशी से रखते हैं हमेशा चोटे बच्चे हंस्मुकी के रूप में रहते हैं जैसे एलकेजी यूकेजी देखो उन लोगों का चहरा देखने से हां बड़ों का सारा दुख दूर हो जाता है हमेशा हां वो हंस्मुकी के रूप में रहते चोटे बच्चे इसलिए मैंने आठ में हंस्मुकी का चह घयरा दिखाया है और देखो नौ में तुरिभजाकर इसे अंग्रेज में ट्रियांगल बोला जयता- यह दिख समय आता है हां चार में हम हिंदी में तुरिभजाकर बोलते हैं किसे ट्रियांगल के लिए में कितने साइड सोते हैं तीन साइड्स हाँ तीन किनारा होता है इस प्रकार बोला जाता है हिंदी में सो इसे हम नो के लिए तुरुजाकार बोलते हैं है ना बच्चों हाँ, अब दस में देखो फूल है, बच्चे और फूल एक जैसा होते हैं क्योंकि दोनों कोमल है फूल भी कोमल है, बच्चा भी कोमल है, हाँ, softness बोला जाता है, इस प्रकार फूल कैसे होते हैं, रंग बिरंगे होते हैं, और भगवान के लिए फूल लगाया जाता है, हाँ, लड़किया अपने सर में फूल लगाते हैं, जो शादी शुदा होते हैं, वो लोग अपने गले ज्यादा होते हैं मैं सक्या के लिए फूल को चित्रों में लिया है हाँ बच्चो मैं और एक बार आपको गिन्नती बोलके देती हूं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस आज से आपका पार्ट हो गया हाँ आज का पार्ट आप गिन्नती में मैंने सारा आपको बोल के दिया है बच्चों ये घर में बैटके ध्यान से पड़ो हर वीक का असेंडमेंट आप घर में हर दिन करोगे प्राक्टिस करो तभी कुछ भी नहीं भूलोगे पड़ाई में है ना बच्चों आप लोग छोटे हो गर में ममी पापा की बात मानो और उनके पास पड़ाई करो और हर दिन जो हो माग दे रहे हैं अध्यापको ने उसका असेंडमेंट जरूर करना है बच्चों धन्यवाद